जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल 2021 की भर्ती के बारे में। और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं आपके मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में कि आपकी जो पीएसटी एंड पीईटी के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स रहेंगे वो कितने रहेंगे और कट ऑफ के लिए आपके कितने फाइनल मार्क्स रहने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी जानकारी मिल पाए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट रेगुलर आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। अगर आप बीएसएफ ट्रेडमैन की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे बेस्ट बुक आती है चक्षु पब्लिकेशन की, इसकी कंप्लीट Guide Book आती है, जिससे कि आप अपनी बीएसएफ ट्रेडमैन की तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से कर सकते हैं और आप इसे ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों तरीके से बुक को परचेस कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑनलाइन परचेस करने का लिंक आप सभी को दिया गया है। काफ़ी अच्छी बुक है, आप इसे परचेस कर सकते हैं। साथ ही में इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है जिससे कि आप अपना प्रैक्टिस करके और तैयारी को और भी बेहतर बना सकते हैं। इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां से जाके आप इसे परचेस कर सकते हैं। चलिए टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि मैं बता रहा हूँ आपको SSC GD 2021 की भर्ती के बारे में। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपका जो रिजल्ट होगा वो पंद्रह अप्रैल तक जारी कर दिया जाएगा। इससे पहले यहाँ पे अगर बात करें हम आपका जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रहेंगे वो कितने आपके रह सकते हैं, तो इसके बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो कैटेगरी वाइज यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखिए दो कैटेगरी में आपको डिवाइड किया गया है, ई डब्ल्यू एस और ex serviceman and the other category. इस कैटेगरी के लिए एक कट ऑफ है और आपका ओबीसी, एससी एंड एसटी इसके लिए आपका एक कट ऑफ रहेगा। तो इसके लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की अगर हम बात करें तो देखिए अगर आप ईडब्ल्यूएस, एक्स सर्विसमैन और अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे 35% मार्क्स आपको लेके आने पड़ेंगे। और वहीं पे ओबीसी, एससी, एसटी की अगर मैं बात करूँ तो 33% मार्क्स यहाँ पे आपके होने चाहिए। आप सभी को बता दें कि जैसा कि आप सभी जानते ही होंगे, मे बी एनसीसी के जो मार्क्स हैं जैसा कि जानते हैं पाँच परसेंट, दो परसेंट यहाँ पे आपको मार्क्स दिए जाएंगे A, B and C certificate के अकॉर्डिंग। आप सभी को बता दें ये जो आपका क्वालिफाइंग मार्क्स होगा, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, इसमें आपका एनसीसी का ऐड नहीं किया जाएगा। जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स होने चाहिए वो पेपर में ही आपके ऐड होने चाहिए। हालांकि जो आपकी कट ऑफ पर जब बनेगी तो कट ऑफ में आपके एनसीसी के मार्क्स जोड़ दिए जाएंगे, लेकिन जब आपकी जो मिनिमम मार्क्स होने चाहिए वो केवल और केवल पेपर में होने चाहिए। यानी अगर आप E W S, ex serviceman और अदर कैटेगरी से बिलोंग करेंगे तो पैंतीस परसेंट होना चाहिए। पैंतीस परसेंट का सीधा सा मतलब है कि पैंतीस नंबर, क्योंकि सौ नंबर का आपका पेपर है। ओबीसी, एससी, एसटी की अगर मैं बात करूं तो तैंतीस परसेंट यानी तैंतीस मार्क्स आपका होना चाहिए। यही जो मिनिमम क्राइटेरिया रहेगा आपको क्वालिफाइंग मार्क्स जो रहेंगे यही आपके फाइनल कट में, कट ऑफ में भी आपके काम करेंगे। तो यही सेम आपका Final Cut off में भी रहेगा। बहुत सारे लोगों के कमेंट एंड मैसेज आ रहे थे कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में बताइए, इसीलिए मैंने आप सभी के लिए वीडियो बनाई है। आई होप आप सभी को छोटी सी जानकारी जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सो फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।